Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम गोभी और मटर की ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाएँगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनती है। आपने सूखी सब्ज़ी तो बहुत बार खाई होगी, लेकिन एक बार ये वाली सब्ज़ी ट्राई करके ज़रूर से देखना। सबसे पहले हमें यहाँ पर लेना है गोभी। गोभी का जो पीछे वाला डंठल है वो हटा देंगे। और ये देखिए, इसके जितने भी मोटे मोटे फूल हैं वो निकाल लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर डंठल का यूज़ भी कर सकते हो। और ये देखिए, ऐसे छोटा छोटा कट लगाइए और गोभी के जो फूल हैं वो निकाल लीजिए। ये देखिए, हम यहाँ पर सारे फूल निकाल लेंगे। और ये देखिए, जो बीच में बच जाता है उसको हम ऐसे कट कर लेंगे। अब हमें क्या करना है, गोभी को साफ़ करना है। गोभी में हम यहाँ पर गर्म पानी डालेंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक डालेंगे। हल्दी और नमक से गोभी को साफ़ कीजिए, बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाती है। और ये देखिए, हल्दी डालने से जब हम गोभी को साफ़ करते हैं तो इसमें जितने भी बैक्टीरिया हैं वो सारे ख़त्म हो जाते हैं और बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाती है हमारी गोभी। आप जब भी गोभी की सब्ज़ी बनाएँ तो इस तरह से नमक और हल्दी के पानी से ज़रूर से साफ़ कीजिए। ये देखिए, अब हम इसको यहाँ पर रख देंगे पाँच मिनट के लिए। चलिए हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। मैंने यहाँ पर ये मटर ली हैं और तीन टमाटर लिए हैं, दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। प्याज को मैंने यहाँ पर बारीक बारीक काट लिया है और टमाटर को हम यहाँ पर जार में डाल देंगे। टमाटर की हम यहाँ पर पीस लेंगे। और ये देखिए, टमाटर को मैंने जार में डाल दिया है। इसमें डालेंगे हरी मिर्च तीखा करने के लिए। और ये देखिए, हम यहाँ पर लेंगे थोड़े से मूंगफली के दाने, ड्राई रोस्ट कर लीजिए, बहुत ही अच्छी ग्रेवी बनकर तैयार होगी। आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है, कलर के लिए बहुत ही अच्छा कलर आएगा सब्जी में। और ये देखिए, टमाटर हमारे पिसकर तैयार हो गए हैं। और इधर हमारी गोभी भी अच्छे से क्लीन हो गई है, ये देखिए। अब हम इसको एक अलग छलनी में निकाल लेंगे। और ये देखिए, आप देख सकते हो कितनी अच्छे से क्लीन हुई है गोभी। ये वाली ट्रिक अपनाकर ज़रूर देखना। अब हम इसको एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम यहाँ पर गोभी को थोड़ा सा कोट करेंगे।
हमें यहाँ पर लेना है बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी पाउडर। एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पर लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। थोड़ा सा नमक डाल देंगे और यहाँ पर थोड़ा सा हींग डाल देंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आधा छोटा चम्मच कसूरी मेथी लिया है, भुनी हुई है, और अच्छे से मिला लेंगे। इस तरह मिर्च मसालों में गोभी को कोट करके रख देंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसे। तो चलिए अब हम इनको फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर ये सरसों का तेल लिया है, आप यहाँ पर कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हो। तेल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें डालेंगे ये मटर। ये देखिए, हमें इनको यहाँ पर थोड़ा सा फ्राई करना है। हम इनको यहाँ पर डीप फ्राई नहीं करेंगे, सिर्फ हल्का सा फ्राई करेंगे। और इसमें ये गोभी भी डाल देंगे जो हमने कोट करके रखी थी। जो हमने गोभी में मसाले डाले हैं, हींग, कसूरी मेथी, इनका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा ऐसे फ्राई करके बनाओगे तो। और ये देखिए, जब यहाँ पर ये हल्की हल्की भुनती है तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है इसमें से। और देखिए, गोभी और मटर हमारी फ्राई हो गई है। अब हम इनको निकाल लेंगे। हमें इनको यहाँ पर फिफ्टी परसेंट कुक करना है। देखिए, तो चलिए अब हम ग्रेवी तैयार कर लेंगे। मैंने यहाँ पर ये आधा बड़ा चम्मच सरसों का तेल लिया है, तेज़ पत्ता डाल दिया है, दालचीनी के टुकड़े डाले हैं, दो छोटी इलायची, दो लौंग और थोड़ा सा जीरा डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच। सारे खड़े मसालों को अच्छे से हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। और यहाँ पर मैंने अदरक और लहसुन को दरदरा कूट कर डाल दिया है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। आप यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हो। अब हम यहाँ पर बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को भूनेंगे हाई फ्लेम करके, ताकि प्याज जो है जल्दी से सॉफ्ट हो जाए, हल्की गोल्डन ब्राउन हो जाए। और ये देखिए, प्याज भी हमारी भुन गई है। अब हम इसमें जो हमने टमाटर की प्यूरी बनाकर रखी थी वो इसमें डाल देंगे। और ये देखिए, इसको यहाँ पर बढ़िया से मिक्स कर लीजिए। और जो हमने इसमें मूंगफली डाली थी उसकी वजह से बहुत ही अच्छा ग्रेवी बनकर तैयार होगी। आप मूंगफली की जगह पर काजू भी ले सकते हो। और जार को धो करके थोड़ा सा पानी डाल देंगे और यहाँ पर मसालों को अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पर ये नमक डाल दिया है ताकि जो टमाटर जो हैं अच्छे से पक जाएं। और ये देखिए, इसमें से तेल भी अलग होने लगा है। हमारे टमाटर जो हैं अच्छे से पक चुके हैं।
ये देखिए, बहुत ही बढ़िया ग्रेवी बनकर तैयार होगी। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर लिया है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर और एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है। देखिए, मसाले यहाँ पर बिल्कुल कम यूज़ किए हैं, फिर भी ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि हमने जो मसाले डाले हैं वो जले नहीं, अच्छे से पककर तैयार हो जाएँ। और ये देखिए, आप ग्रेवी देख सकते हैं। अब हम यहाँ पर ग्रेवी की थिकनेस को एडजस्ट करने के लिए पानी डाल देंगे। देखिए, मैंने यहाँ पर ये गर्म पानी का यूज़ किया है ताकि हमारी जो कुकिंग प्रोसेसिंग है वो चालू रहे। पानी में एक उबाल आने का वेट करेंगे। और देखिए, अब हम इसमें ये गोभी और मटर डाल देंगे और ढक्कन लगाकर सिर्फ पाँच से सात मिनट के लिए पकाएँगे। और ये देखिए, मैंने यहाँ पर इसको सात मिनट के लिए पकाया था। बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। अब हम इसमें डाल देंगे बिल्कुल थोड़ा सा गरम मसाला। डालना चाहे तो डाल सकते हो, वरना इसको हटा दीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही सब्ज़ी में से। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। और ये देखिए, बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। आप इस सब्ज़ी को चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठा, पूरी किसी के साथ भी खाइए। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अमेजिंग सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। ये देखिए, आप ये वाली सब्ज़ी ज़रूर से ट्राई करना, ग्रेवी वाली सब्ज़ी। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। ये देखिए, और ये वाली सब्ज़ी बनाकर मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये वाली सब्ज़ी कैसी लगी। ये देखिए, ज़रूर से ट्राई करना। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।